है गाइज स्वागत आपको मेरे चैनल में दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी कुछ दिनों पहले कि चीपेस 3D प्रिंटर इन इंडिया सो यह वीडियो मैंने एक साल पहले बनाई थी इसमें मैंने बताया था कि कौन सी 3D प्रिंटर इंडिया के अंदर सबसे सस्ते दाम म में सबसे बेस 3D प्रिंटर कौन सी है तो इस वीडियो को दोस्तों आप लोगोंने बहुत लाइक किया है और मुझे बहुत से कॉमेंट्स भी आये हैं और लोग मुझसे 3D प्रिंटिंग कैसे स्टार्ट करनी है और कैसे इसमें आगे बढ़ना है मुझसे पूछते हैं 3D प तो ज्रू करते हैं तो डीशे स्क्रीण को देख पाा रहे हैं अभी के टाइम पे जो बेस्ट प्रिंटर है उसका नाम है एंडर 3 3D प्रिंटु ये का 3D प्रिंटर है इसे को मेनस्फधटर के का पॉम्पैक्शे क dad Also कि यह मैंने अमेजन लिंक खोल रखा है यहां से आप इस तरीडी प्रिंटर की रेटिंग्स दे सकते हैं बहुत अच्छी रेटिंग्स है इसकी 73% लोगों ने इसे फाइव स्टर रेटिंग दिया हुआ है और यह काफी ज्यादा बजट फ्रेंडली थेडी प्रिंटर है आप किसी दूसरी आदर कंट्री से प्रिंटर मिंगवाते हैं तो पता हो कि उस पर काफी जादर कस्टम पे करना पड़ता है और टाइम भी काफी लग जाता है 30 डिलीवर होने में वेरेज आप अगर इस प्रिंटर करेंगे तो काफी जल्दी आपके पास डेलिवर हो जाएगा इसके लाबे मैं आपको इसकी थोड़ी स्पेसिफिकेशन बता दूं इसकी खासिद क्या है इसमें कौन-खौन सी अलग चीज़ है सो जैसे कि फर्स्स दिंग आप देख पा रहे हैं ये एक एफटी एम काइंड ऑफ प्रेंटर है मां मिन्स यह फ्यूट्टी पोजिशन है इसके साथ ही आप देख पा रहे हैं इसमें आप फिलामेंट यूज कर सकते हैं अगर नहीं है तो कोई बात नहीं स्टाट करेंगे देरे थे आपको में आइडिया लग जाता है कि जो हम स्टाट करते हैं तो वह हम पी एले से स्टाट करते हैं सो और इसमें आप देख पा रहे हैं कि इसमें जो पावर इंपूर्ट है हमारा हंडरेड टू टू-टू-शॉक्तिवाव वोल्ट का है और और जो हमें जो डिफॉल्ट इसके साथ जो नोजल मिलती है त्रीडे पिंटर के साथ वह 0.4 mm की नोजल मिलती है जै पॉइंट 4 mm जिसका डायामीटर होता है इसमींस इसका मतलब यह है कि हम इसके अंदर यह स्टेंडर्ड साइज है जो मार्केट में अबलेबल है इसके अलाबा इसका नोजल मैक्सिमम नोजल टेंपरेचर जो हम 255 तक चीप कर सकते हैं मिन्स हीट जो होती है नोजल की मैक्सिमम 255 हो सकती है इस मिन्स आल्मूस्स सारे मटरियल टाइप्स के लिए जो नॉर्मल हम यहीं अच्छा 3dv प्रिंटर चाहता है तो लिए पेले फॉल्मल हों तो वह वो जाता है जो बॉड़ी है वह तैडीमीडी हो जाते हैं इसके लिए हमें टेप्रेचर मिंटेन करना होता है इसके लिए होना बहुत ही इंकम दसरी है इसके लाव आप इसकी प्रिंट वाइली कि देख सकते हैं कि कितने अच्य क्वालिटेस से निकलती है थोड़े बहुत ट्विक्स करने होता है तो जब आप पर प्रिंटर करते हैं तो यह प्रेटेसे पार्ट में में आपके पासा आता है यह और इसे फिर और बहुत अच्छी अच्छी टीटोरिल्स मिल जाएगी जहां पर आप इसकी इसेंबली को सीख सकते हैं इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक वेबसाइट है जो 3D प्रेंक दिया हुआ है सो अगर हम इसके अगर बाकी सारे प्रिंटर देखें तो प्राइस काफी हाई होती है बाकी सारों की और इंडिया के अंदर मिंस अभी के टाइम पे जब पैंडेमी का सिच्वेशन चल रहा है तो इस टाइम प्रिंटर्स मंगाना बहुत ही मुश्किल ह हो सकता है तो इंडिया के अंदर यह बेस्ट प्रिंटर में रेकॉर्डिंग अबलेबल है और आप प्रो वर्जन भी मुझा सकते हैं आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारे पास एक सजीशन आ रहा है कि रालिटी एंडर्स प्रोप 3D प्रिंटर का भी लेकिन इसकी प्राइ दोस्तों में दोनों प्रिंटर के बाइ लिंक्स अपने वीडियो में नीच दे दूँगा अगर आप वहां से बैकन हो चाहते तो नहीं सरफ यहां पर अजन पर जाके तर फ्री शच करके अप यह पेंटर प्रिंटर भी बाइक कर सकते हो इसके अलाबा अब यह नहीं आपक प्रिंटर के साथ कुछ भी इसूज आ रहा है तो आप यहां पे आराउंड आप देख सकते हैं इनके साथ आप डिसक्स कर सकते हैं आप पोज डाल सकते हैं कि I am having this kind of issue that kind of issue and they will support you they are very active users here all of them so काफी अच्छा आपको support मिल जाता है कहीं पर भी आप फस्ते नहीं हो बहुत असानी से आप 3D printing स्टार्ट कर सकते हो आप 3D printing कुछ नहीं पर डिजाइन कर सकते हैं इसके अलावा you can also contact me अगर आप किसी भी टाइम पर अगर आपको मेरी जरूरत है आप म करता हूं अगर कहीं पर भी आपको लग रहा है कि नहीं आप मेरी मदद लेना चाहते हैं तो आप बेज़े जक मुझे मैसेज करें मैं आपके रपलाई करूंगा थैंक्यू थैंक्यू सो मच वाचिंग मैं वीडियो गुड लाग झाल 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 झाल